Inventory manager roles and responsibilities. दोस्तों, एक inventory manager company inventory level को मॉनिटर करता है, कंपनी के इन्वेंटरी लेवल को डॉक्यूमेंट करता है और रिपोर्ट करता है। इसके अलावा एक inventory manager inventory tracking system को डेवलप करता है और इम्प्लीमेंट करता है। सप्लाईज के फ्लो को रिव्यू करना, न्यू मटेरियल्स को ऑर्डर करना, डेटा एनालिसिस को परफॉर्म करना का जो काम होता है एक inventory manager का मुख्य काम होता है। इसके अलावा एक Inventory manager रिकॉर्ड कीपिंग करता है। दोस्तों, यदि आप एक Inventory manager बनना चाहते हैं तो आपके पास स्ट्रॉन्ग एनालिटिकल स्किल्स होना चाहिए, आपकी वर्बल और रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, आपके पास स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशनल स्किल्स होना चाहिए, आपके पास डेटा एनालिसिस या आपको डेटा एनालाइज करना और इंटरप्रेट करना आना चाहिए। अगर हम एडिशनल रोल्स एंड Responsibilities की बात करें तो एक Inventory Manager डेली डिलीवरी और शिपमेंट को डॉक्यूमेंट करता है। इसके अलावा इन्वेंटरी को अपडेट करना, इन्वेंटरी ऑपरेशन और स्टॉक लेवल पर रिपोर्ट प्रिपेयर करना, न्यू एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट करना और ट्रेन करने का मेन काम भी एक Inventory Manager का मेन काम होता है। दोस्तों, एक Inventory Manager बनने के लिए आपके पास कम से कम एक बैचलर डिग्री बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में या फिनांस में होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास इन्वेंटरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर का आपके पास नॉलेज होना चाहिए या फिर एक्सपीरियंस होना चाहिए। आपके पास डेटा एनालिसिस का या तो एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर नॉलेज होना चाहिए। आपके पास फोरकास्टिंग फोरकास्टिंग टेक्निक्स का या तो नॉलेज होना चाहिए या फिर एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपके पास स्ट्रॉन्ग लीडरशिप स्किल्स होना चाहिए। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो please subscribe my channel, like and comment. अभी के लिए बस इतना ही एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।